ये कुछ भी कर लें, कोई इनके यूनिटी का कोई फॉर्म्स नहीं है किस प्रकार से क्यों यूनिटी करनी है। इनकी यूनिटी खाली भ्रष्टाचारियों को बचाने की यूनिटी है, उसका एक कवच सा बनाना ये चाहते हैं, एक दबाव डालना चाहते हैं, वरना नरेंद्र मोदी जी का कहीं भी मुकाबला नहीं है। नरेंद्र मोदी जी आज हिंदुस्तान की जनता के दिल में वास करते हैं। जनता इंतजार कर रही है 2024 का कि वोटों से उनकी झोली भर दे, क्योंकि उन्होंने कोरोना में बचाने का काम किया है। उन्होंने 12 करोड़ घरों के अंदर शौचालय बनाने का काम किया है, 10 करोड़ घरों के अंदर गैस देने का काम किया है, जो उसके जान माल की रक्षा कर रहे हैं, कोरोना से ही नहीं आतंकवाद से भी बचाने का काम किया है मोदी जी ने। और इन लोगों ने आतंकवाद को बढ़ावा दिया है, भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया है। अनेकों अनेक समय पर इन्होंने जातिवाद दिखाया है, धर्मवाद दिखाया है, कहीं एक वर्ग के साथ खड़े रहे हैं। आखिर क्यों जनता इनको चुने? इसलिए खाली एक कवच सा इन्होंने बनाया है कि किसी प्रकार का हम प्रभाव डाल सकें। और मुझे लगता है जिनसे ये राहुल गांधी हो गए, खड़गे हो गए, पवार, ये सब कांग्रेसी थे पहले के पहले। आज बड़ा दुर्भाग्य है कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी उन लोगों के पास जिनको निकाल दिया था एक समय पार्टी पर, आज उनके पैरों को पड़े हुए हैं। ये इनकी दुर्गति का एक परिणाम है। तो ओवैसी जो बोलते हैं वो खाली एक मुस्लिमों की बात करते हैं। वो जिस भाईचारे की बात करते हैं उसमें भाई मुसलमान है और चारा हिंदू होता है उसके अंदर। और जिस प्रकार से बोल रहे हैं उनको मालूम होना चाहिए कि मुस्लिम ही नहीं है, अनेकों अनेक लोगों का एनकाउंटर हुआ है। और एनकाउंटर होता नहीं है ये। जब आप पुलिस पे हथियार उठाएँगे, पुलिस अपनी रक्षा के लिए कुछ तो करेगी ना अपना आप। और आप कहते हैं एनकाउंटर एनकाउंटर किया है, आज उनचास दिन है, क्यों नहीं संरक्षण किया उन्होंने? आप पाँच लाख के नामी जो गुंडे हैं, दुर्दांत, जो सरेआम कत्लेआम मचा रहे हैं, सड़क के बीच में रोक कर कत्लेआम मचा रहे हैं, आप उनके साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। इसका मतलब है आपके संविधान से आपका विश्वास हट चुका है, कानून प्रक्रिया से विश्वास हट चुका है। आप खाली हिंदू हिंदू मुसलमान कर कर अपना वजूद बनाए रखना चाहते हैं। नहीं, वो बताएँ कि पुलिस पर जब आक्रमण आतंकवादी करता है या गुनाहगार करता है, पुलिस को क्या करना चाहिए? आप जाइए कानून को लेके, किताब को लेके उनके बीच में जाके खड़े हुई जाके। जब एनकाउंटर होता है तो आप बीच में जाके खड़े हुए, आपको मालूम है तो। लेकिन पुलिस जो है अपने बचाव में कोई भी कार्य कर सकती है, ये उसको अधिकार है। पुलिस मरने के लिए नहीं बनी है। इनकी आवाज़ें कहाँ चलेगी? जब आ, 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 उस वहाँ पे बीच सड़क के अंदर रोक कर दो पुलिस वालों को गोली से मारा गया था, आपने धर्म नहीं पूछा उसका। जब एक वकील भी मारा गया, उमेश पाल को सरेआम गोली से मारा गया, एक गवाह था वो, एक केस का गवाह था, गवाह को मारा गया। आखिर।
Audio Jungle. Audio Jungle.